Hello guys, welcome to TECHKY YASSER YouTube channel. And guys finally Redmi ने अपनी 13 सीरीज में दो नए स्मार्टफोन को इंडियन मार्केट में आज लॉन्च कर दिए। पहला है Redmi 13C 5G, दूसरा है Redmi 13C 4G। आज की वीडियो में बात करेंगे यहाँ पर Redmi 13C 5G smartphone के बारे में, क्या कुछ आपको इंडियन वेरिएंट में एक्जैक्टली में स्पेक्स मिलते हैं, क्या कुछ प्राइस पॉइंट पे लॉन्च हुआ है, कॉम्पिटिशन से कंपीट कर पा रहा है नहीं कर पा रहा है, क्या प्रोज है, क्या कौन से लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, कंप्लीट डिटेल देने वाला हूँ। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे फटाफट से आपको Redmi 13C 5G smartphone के इंडियन रिटेल यूनिट के कंप्लीट स्पेक्स बता देता हूँ। Build design and first look की अगर हम बात करें, यहाँ पर अगेन आपको बॉक्सी टाइप का डिजाइन देखने को मिलता है, डुअल कैमरे का सेटअप है, Redmi की ब्रांडिंग है, दिखने में फोन काफी सही है। डिस्प्ले की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगेन आपको 6.74 इंच का एक वाटर ड्रॉप नॉच के साथ में 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में एक आईपीएस डिस्प्ले मिलता है एंड जो रेजोल्यूशन है वो आपको एचडी प्लस का देखने को मिलता है। रैम एंड रोम की अगर हम बात करें four GB, six GB, eight GB अलग अलग वेरियंट्स मिल जाते हैं। उसी के साथ में यहाँ पर आपको ट्रिपल कार्ड स्लॉट यहाँ पर दिया गया है, साथ ही में यूएफएस 2.2 है एंड LPDDR4X वाला रैम टाइप भी यहाँ पर दिया गया है। परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगेन आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 6100 प्लस वाला एक 5G chipset मिलता है जो कि 6 nm technology बेस्ड है। कैमरास की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगेन आपको बैक में डुअल कैमरे का सेटअप मिलता है, 50 मेगापिक्सल का है एंड जो दूसरा कैमरा आप कह सकते हो यूजलेस है। उसी के साथ में 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी दिया गया है। एंड्रॉइड वर्जन एंड यूआई की अगर हम बात करें तो Android 13 out of the box मिल जाता है, MIUI 14 पे यहाँ पर ये रन करता है। सेंसर्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको सारे सेंसर मिल जाते हैं, सिर्फ जायरो सेंसर आपको देखने को नहीं मिलता है। साथ ही में यहाँ पर आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है, फेस अनलॉक का फीचर है, 3.5 हेडफोन जैक का सपोर्ट मिल जाता है, बॉटम फायरिंग सिंगल स्पीकर दिया गया है। बैटरी लाइफ की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगेन आपको 5000 mAh की बैटरी मिलती है टाइप सी पोर्ट के साथ में। डिवाइस सपोर्ट करता है 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग को, लेकिन डब्बे में आपको 10 वॉट का ही चार्जर देखने को मिल जाता है। सो गाइस ये तो थी बात यहाँ पर Redmi 13C 5G smartphone के स्पेक्स के बारे में। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज के बारे में, क्या कुछ प्राइस पॉइंट पे Redmi ने इंडियन मार्केट में लॉन्च करा है। जो बेस वेरिएंट है four GB RAM one twenty eight GB storage, ग्यारह हजार रुपए से स्टार्टिंग प्राइस पॉइंट आपको देखने को मिलती है। अगर आपके पास में आईसीआईसीआई बैंक का कार्ड है एक हजार रुपए का पहले फ्लैश सेल में इंस्टेंट डिस्काउंट है तो इफेक्टिवली आप ले पाओगे दस हजार रुपए में। लेकिन जो एक्चुअल प्राइस पॉइंट अगर आपके पास में कार्ड नहीं है तो ग्यारह हजार रुपए इसकी रखी गई है। अब बात कर लेते हैं क्या ये स्मार्टफोन लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, तो मेरे हिसाब से लेने की जरूरत नहीं है। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, आप में से बहुत सारे लोग सोचोगे भाई दस ग्यारह हजार रुपए में 5G मिल रहा है और क्या चाहिए, तो मार्केट में इससे बेटर ऑप्शन मिल जाते हैं। एंड ये स्मार्टफोन में मैं आपको बताऊं 4 से 5 यहाँ पर आपको कॉन्स भी देखने को मिलते हैं, जो कि कमियां हैं जो कि आपको खरीदने से पहले पता रहनी चाहिए। सबसे पहले कॉन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको सिर्फ जो है एच डी डिस्प्ले 720p का डिस्प्ले मिलता है, क्योंकि मेरे हिसाब से फुल एचडी होना चाहिए था। दूसरी कमी की बात करें अगेन डिस्प्ले को लेके, यार 2024 अभी स्टार्ट होने वाला है, एंड आप वाटर ड्रॉप नॉच दे रहे हो, मतलब मेरे हिसाब से बिल्कुल भी सही नहीं है। इन्फिनिक्स यार अभी दो दिन बाद एक नया फोन लाने वाले छह हजार रुपए की रेट में सेंटर पंच होल दे रहे हैं ना, आप वाटर ड्रॉप नॉच ग्यारह हजार रुपए के फोन में दे रहे हो, एक्सेप्टेबल नहीं है। उसी के साथ में तीसरी कमी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दे रहे हो, तो डब्बे में भी यार 18 वॉट का चार्जर दे देते, Redmi 12 5G में दिए थे, यहाँ पर भी दे देते, लेकिन यहाँ पर आपको 10 वॉट का नॉर्मल चार्जर मिलता है जो कि सही नहीं है। एंड नेक्स्ट कॉन की बात करें तो यहाँ पर आपको जायरो सेंसर देखने को नहीं मिलता यार, बेसिक सेंसर है। Redmi के पहले कितने चीप सात आठ हजार रुपए के फोन में भी जायरो सेंसर हमें देखने को मिलता था, बट ये स्मार्टफोन पे मिसिंग है। एंड कैमरा जो सेल्फी कैमरा है वो आपको सिर्फ 5 मेगापिक्सल का मिलता है, एटलीस्ट 8 मेगापिक्सल तो होना चाहिए था। तो ये पांच कॉन्स भी मुझे ये स्मार्टफोन पे लगे। अब मैं ये स्मार्टफोन आपको लेने से क्यों मना कर रहा हूं, क्योंकि आप देखो ग्यारह हजार रुपए का ये फोन है, अब मार्केट में कंपटीशन क्या है, Redmi का खुद का Redmi 12 5G एक हजार रुपए आप बढ़ाओगे बारह हजार रुपए में ये सेम वेरिएंट आपको मिलता है। वहां पर आपको ग्लास बैक मिल जाएगा, फुल एचडी डिस्प्ले देखने को मिलेगा, सेंटर पंच होल देखने को मिल जाएगा, इससे बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी, फास्ट चार्जर आपको बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। तो एक हजार रुपए आप कम के चक्कर में बेकार फोन मेरे हिसाब से मत लेना, Redmi 12 5G ले लेना, Poco M6 Pro same price point पे से बेटर स्पेसिफिकेशन देता है, या Realme का Narzo 60X 5G भी आपको बारह हजार रुपए की रेट में मिलता है, इससे फार बेटर आपको स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड कराता है। तो पता नहीं है स्मार्टफोन मतलब क्यों लॉन्च हुआ है, लॉन्च होता तो मेरे हिसाब से इफेक्टिवली प्राइस पॉइंट अगर नौ हजार रुपए के आसपास रहती तब ठीक थी, एंड डायरेक्टली दस हजार रुपए में भी एक बार लॉन्च करते तभी भी आप कह सकते हो, बट ग्यारह हजार रुपए में लॉन्च हुआ है तो मेरे हिसाब से जो मार्केट में मैंने आपको दो तीन ऑप्शन बताया इससे फार बेटर आपको वैल्यू प्रोवाइड करा देते हैं। वैसे कैसा मुझे कम सेक्शन में बताना Redmi 13C 5G smartphone ग्यारह हजार रुपए में आपको कैसा लगा, क्या आप ये स्मार्टफोन परचेस करोगे नहीं करोगे, आपके हिसाब से ये स्पेसिफिकेशन को देखते हुए इसकी इंडिया प्राइस पॉइंट क्या होनी चाहिए थी, मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। सो होप क्यों पसंद आई होगी, एंड अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगली किसी वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू.